विद्यार्थियों नमस्कार, मैं डॉक्टर दीपेंद्र कुमार शर्मा आपके अपने YouTube platform chemistry by D Sharma से आपके साथ जुड़ा हुआ हूं। विद्यार्थियों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखेंगे BA, BSc, BCom, BBA, BCA, BHSC तृतीय वर्ष यानी कि Third_Year का जो आपका व्यावसायिक पाठ्यक्रम यानी कि Vocational Course, जिसका नाम है व्यक्तित्व विकास यानी कि Personality Development, उस Vocational Course का प्रयोग नंबर चार यानी Practical four according to New Education Policy for Madhya Pradesh college student यानी मध्य प्रदेश के कॉलेजों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए। विद्यार्थियों, इस प्रयोग क्रमांक चार का Object यानी कि उद्देश्य जो दिया हुआ है वो है व्यक्तित्व को आकर्षक बनाने के तरीकों पर लेख लिखिए। Write up the way of personality growing. तो विद्यार्थियों, इस Object का पूरा प्रैक्टिकल का एनालिसिस इस वीडियो के माध्यम से हम लोग देखने वाले हैं। बात करते हैं विद्यार्थियों सबसे पहले what is personality, यानी पर्सनैलिटी होती क्या है, यानी व्यक्तित्व क्या होता है। तो एक व्यक्ति की पर्सनैलिटी यानी व्यक्तित्व उनके दृष्टिकोण, राय, झुकाव और अन्य अद्वितीय व्यवहार विशेषताओं का कुल योग है जो स्वयं में निहित है। यह आपको दूसरों से अलग करता है और किसी की पसंद, कार्य और व्यवहार को निर्धारित करने में मदद करता है। इसके अलावा यह उन संबंधों के प्रकारों को भी प्रभावित करता है। तो विद्यार्थियों, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, व्यक्तित्व यानी कि पर्सनैलिटी। अब बात आती है what is personality development, यानी व्यक्तित्व विकास क्या होता है। Personality Development यानी व्यक्तित्व विकास को किसी के जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए किसी के बाहरी और आंतरिक यानी स्वयं को बेहतर बनाने और संवारने की प्रक्रिया के रूप में वर्णित किया जा सकता है। प्रत्येक व्यक्ति को सम्मानित, पॉलिश और परिष्कृत किया जा सकता है। किसी के विश्वास को बढ़ावा देने, भाषण और भाषा बोलने की क्षमता को मजबूत करने, अनुभव की चौड़ाई को व्यापक बनाना और कुछ रुचियों या प्रतिभाओं को उभारना, ठीक शिष्टाचार और शिष्टाचार प्राप्त करना, एक तरह से कपड़े पहनना, बोलना, चलना, आकर्षक को लालित्य लाना और अंततः सकारात्मकता के साथ खुद को आत्मसात करना। जीवन शैली और सद्भाव इस पद्धति के सभी उदाहरण हैं। तो इन सबको हम क्या कह सकते हैं, पर्सनैलिटी, यानी हमारे जो व्यक्तित्व है उसमें हमारा बोलना, चलना, उठना, बैठना, खाना पीना, कपड़े पहनना, ये सब व्यक्तित्व के अंतर्गत आता है। संपूर्ण विकास प्रक्रिया समय की अवधि में होती है। यद्यपि सभी उम्र के व्यक्तियों के लिए खुले व्यक्तित्व विकास पर कई क्रैश कोर्स भी किए जाते हैं। उन्हें अपने दैनिक जीवन में शामिल करना होता है और अपने आप में एक सार्थक बदलाव लाने में समय लगता है। जैसे हम लोग कहें कि आप एक व्यक्ति हैं और आपके व्यक्तित्व में कुछ परिवर्तन लाना है, तो उस परिवर्तन लाने के लिए उसमें कुछ न कुछ बदलाव आपको करना होंगे।
व्यक्तित्व वृद्धि पाठ्यक्रम में भाग लेना महत्वपूर्ण नहीं है। इसके बजाय कोई कुछ संकेत उठा सकता है और किसी भी अपनी आभा या आकर्षण विकसित कर सकता है। तो एक लाइन में कहें तो व्यक्तित्व क्या है? तो अपनी आभा या आकर्षण विकसित करना, किसी व्यक्ति को अपनी आभा या आकर्षण को विकसित करना, उसे हम क्या कह सकते हैं? व्यक्तित्व। व्यक्तित्व को आकर्षक बनाएं। आज का युग वैश्वीकरण का युग है, यानी ग्लोबलाइजेशन का, today era in the era of globalization. वैश्वीकरण के युग में सब जगह प्रतिस्पर्धा है। प्रतिस्पर्धा में वही सफल हो सकता है जो सबसे योग्य है। योग्यता का आधार व्यक्तित्व है। अगर व्यक्ति अपने को योग्य नहीं सिद्ध कर सकता है तो वह प्रतिस्पर्धा से बाहर मान लिया जाता है। मनुष्य के व्यक्तित्व का अंकन उनके गुणों के आधार पर होता है। उनमें व्यक्तित्व भी एक महत्वपूर्ण गुण है। व्यक्तित्व आधुनिक मनोवैज्ञानिकों का बहुत ही महत्वपूर्ण एवं प्रमुख विषय है। सामान्यतः व्यक्तित्व से अभिप्राय व्यक्ति के रूप, रंग, कद, लंबाई, चौड़ाई, मोटाई अर्थात शारीरिक संरचना तथा उसके व्यवहार से लगाया जाता है। व्यक्तित्व के संबंध में अनेक धारणाएं हैं, जैसे बोलचाल की भाषा में व्यक्तित्व शब्द का प्रयोग शारीरिक बनावट और सौंदर्य से लिया जाता है। शारीरिक सुंदरता के आधार पर प्रायः कहा जाता है कि इस मनुष्य का व्यक्तित्व सुंदर, आकर्षक और प्रभावशाली है। अपने व्यक्तित्व को आकर्षक बनाने के लिए व्यक्ति विविध उपाय करता है, किंतु उसमें अधिकांश प्रयास बहुत व्यक्तित्व आकर्षक बनाने के लिए ही होते हैं। आंतरिक व्यक्तित्व के अभाव में बाह्य व्यक्तित्व बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं हो पाता है। अतः आवश्यक है कि बाह्य व्यक्तित्व के साथ साथ आंतरिक व्यक्तित्व पर भी ध्यान दिया जाए। विद्यार्थियों, आपको यह समझ में आ गया होगा कि टू टाइप्स ऑफ पर्सनैलिटी होती है, इंटरनल और एक्सटर्नल। तो हम लोग बाह्य व्यक्तित्व पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, जबकि हमें आंतरिक व्यक्तित्व पर ध्यान देना चाहिए। आंतरिक व्यक्तित्व का मतलब हमारा मन, हमारा मस्तिष्क, हमारा हृदय या आंतरिक, यानी हमारे सोचने और समझने की कैपेसिटी अर्थात क्षमता। आंतरिक व्यक्तित्व विकास की प्रक्रिया है योग। सबसे बढ़िया, yoga is the process of internal personal development. योग आत्म साक्षात्कार प्रक्रिया है। Yoga is the self realization process. किंतु आज योग को दैनिक जीवन में संविष्ट करने का प्रयत्न किया जा रहा है, जिसमें व्यक्ति तनाव मुक्त, व्याधि मुक्त, कष्ट मुक्त, यानी stress free, disease free, pain free और हेल्दी यानी स्वस्थ, संतुष्ट, सेटिस्फाई और श्रेष्ठ व्यक्तित्व यानी ग्रेट पर्सनालिटी का निर्माण कर सकता है।
तो आंतरिक व्यक्तित्व की प्रक्रिया क्या है? सबसे बढ़िया योग। और योग से क्या होता है? अभी हमने देखा, व्यक्ति तनाव मुक्त होता है, स्ट्रेस फ्री, व्याधि मुक्त यानी बीमारी से फ्री, डिसीज फ्री, कष्ट मुक्त, पेन फ्री, हेल्थी, सेटिस्फाई और ग्रेट पर्सनैलिटी यानी श्रेष्ठ व्यक्तित्व का निर्माण होता है। बात आती है how to have an attractive personalities, आकर्षक व्यक्तित्व कैसे बनाएं। आकर्षक होना आपकी शक्ल सूरत से ज़्यादा आपके व्यक्तित्व पर निर्भर करता है और आकर्षक व्यक्तित्व का प्रदर्शन दोस्त बनाने और स्थायी रिश्ते बनाने की एक कुंजी है, यानी हम कह सकते हैं एक चाबी है। एक आकर्षक व्यक्तित्व पाने के लिए स्वाभाविक रूप से संवाद करने की क्षमता विकसित करें, यानी कि संवाद करने का मतलब होता है यहाँ पर कम्युनिकेशन। हास्य की भावना विकसित करें और एक आत्मविश्वास स्वभाव का निर्माण करें, यानी बिल्ड अ कॉन्फिडेंट डिस्पोजिशंस। ये लक्षण आपको दूसरों को प्रेरित करने और आकर्षक व्यक्तित्व को क्षमता देते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप दूसरे लोग आपकी ओर आकर्षित हो सकते हैं। तो किसी व्यक्ति को क्या करना चाहिए? तो एक आकर्षक व्यक्तित्व पाने के लिए स्वाभाविक रूप से संवाद करने की क्षमता विकसित करें, यानी कि the ability to communicative naturally. हास्य की भावना विकसित करें, सेंस ऑफ ह्यूमर जो आपके पास होना चाहिए, और एक आत्मविश्वास यानी बिल्ड अ कॉन्फिडेंस। पहला आता है संवाद संचार यानी कम्युनिकेशन। सबसे बात है लिसन टू अदर, दूसरों की बातें सुनें। सुनना एक ऐसा गुण है जिसमें आज के समाज में अक्सर भुला दिया गया है। किसी पाठ का उत्तर देना, सोशल साइट खोलना या अपने अगले भोजन के बारे में सोचने के बजाय दूसरा व्यक्ति क्या कह रहा है उस पर ध्यान देना जरूरी है। तो विद्यार्थियों, यहाँ पर क्या बताया गया, दूसरों की बातें सुने, लिसन टू अदर। तो सुनना एक ऐसा गुण है जिसे आज के समाज में अक्सर भुला दिया गया है। हम किसी को कुछ बातें कह रहे हैं, कुछ क्लास चल रही है, तो वह विद्यार्थी ध्यान देते ही नहीं है, क्योंकि उनने सुनने की क्षमता धीरे धीरे खत्म होने लगी। तो विद्यार्थी क्या करेगा, किसी पाठ का उत्तर देने सोशल साइट खोल के बैठ जाएगा, कोई भी social site, WhatsApp, Facebook, Instagram, LinkedIn खोल, इनको खोल के बैठ जाएगा। अपने भोजन के बारे में सोचने लगेगा कि मुझे भूख लग रही है, मुझे साउथ इंडियन डिशेस खाना है, मुझे जो भी खाना है, ये सब वो सोचने लगेगा। तो इसे सोचने से बड़ा क्या होता है कि दूसरा व्यक्ति क्या कह रहा है उसके बारे में आप ज़रूर ध्यान दें।
सामने वाले की बात पर टिप्पणी करके या प्रश्न पूछकर उन्हें दिखाएं कि आप उनकी बात सुन रहे हैं और उनकी बात में आपको रुचि है। तो हम यदि किसी व्यक्ति को कुछ बता रहे हैं, जब तक वो प्रश्न नहीं करेगा या कोई टिप्पणी नहीं देगा तो हम ये नहीं कह सकते कि उस व्यक्ति ने आपकी बातें सुनी हैं। दूसरा है स्पेश स्पीक सिंसियरली, ईमानदारी से बोलें। किसी को भी धोखा खाना पसंद नहीं है। लोगों को सच बताओ। यदि आप किसी चीज़ के लिए प्रतिबद्ध नहीं हो सकते हैं तो उसके बारे में ईमानदारी होना बेहतर है कि बजाय आखिरी मिनट में उन्हें यह बताना कि आप ऐसा कार्य नहीं कर सकते हैं। जब लोग आपकी राय पूछे तो आपको ईमानदारी से बताना चाहिए कि ये एग्जैक्ट कंडीशन है। बात आती ईमानदार और असभ्य राय के बीच में अंतर क्या है। तो उदाहरण के लिए यदि आपको अपने दोस्तों की शर्ट पसंद नहीं है और वे आपसे इसके बारे में पूछते हैं तो इसका जवाब यह दे, मैं वा, मैं वास्तव में आपको नीला रंग में पसंद करता हूँ, बजाय इसके कि मुझे नीले रंग से नफरत है या यह रंग बदसूरत है। तो विद्यार्थियों, आपको बताना क्या है, वास्तव में मुझे नीला रंग पसंद है। यदि पसंद नहीं है फिर भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी व्यक्ति को आपकी बात का बुरा लगे। नेक्स्ट है नॉन how versus what. जानिए कैसे बनाएं, कैसे बनाम क्या। आप जो कहते हैं उसमें कहीं अधिक महत्वपूर्ण है कि आप बातें कैसे कहते हैं। यदि आप किसी को सच्ची तारीफ देने की कोशिश करते हैं लेकिन उन्हें लगता है कि आप इसे व्यंग्यकार स्वर में कहते हैं तो आपकी तारीफ का कोई मतलब नहीं होगा। अपने बोलने की तरीके से सावधान रहें। यदि आप देखते हैं कि लोग अक्सर आपकी कही बातों को गलत तरीके से लेते हैं तो एक अच्छा मौका है कि आप अपने बोलने के तरीके को बदल सकते हैं। अपने दोस्तों से कहें कि आपको बताएं कि आप किस तरह से सामने आ रहे हैं। नेक्स्ट है हेल्प अदर कम्युनिकेट। दूसरों से संवाद करने में सहायता करें। मज़ेदार मिलने के लिए कुछ लोगों को एक साथ इकट्ठा करें। यह पार्क भी हो सकता है, एक सभा के रूप में भी सरल हो सकता है और एक शानदार डिनर पार्टी के रूप में भी हो सकता है। किसी भी तरह से यह उन्हें दिखाता है कि आप आपके व्यक्तियों, दोस्तों की परवाह करते हैं और दोस्ती आप फैलाना चाहते हैं। नेक्स्ट है हास्य की भावना, सेंस ऑफ ह्यूमर।
सबसे पहले बात है लॉफ एट योर सेल्फ, खुद पर हंसें। यदि आप कोई मूर्खतापूर्ण कार्य करते हैं तो शर्मिंदा होने के बजाय खुद पर हंसें। यह दर्शाता है कि आप अपनी त्वचा के लिए सहज हैं। हास्य की भावना किसी के साथ रहने को अधिक आकर्षक और आनंददायी बनाती है। याद रखें कि हास्य का भी एक समय और स्थान होता है। यह एक बेहतरीन आइस ब्रेकर या तनाव निवारक है, लेकिन अनुचित चुटकुलों के साथ एक गंभीर बातचीत को बर्बाद ना करें। तो हास्य की भावना डेवलप करना है, पर ऐसा नहीं कि बिना तुक के आप कुछ चुटकुले बोल रहे हैं और उसकी बातों पर हंस रहे हैं। नेक्स्ट है नेक्स्ट है हर चीज़ के लिए उत्साह दिखाएँ। शो हर चीज़ के लिए उत्साह दिखाएँ। भले ही कोई चीज़ आपको थोड़ी असहज कर दे तो चेहरे पर मुस्कान, खुले दिमाग और हास्य की भावना के साथ उस पर हमला करें। हर दिन सही नहीं होगा, लेकिन उत्साही रहने से आपके कुछ भी हासिल करने में मदद मिल सकती है। जब आप इस तरह से कार्य करेंगे तो लोग आपके आसपास रहना पसंद करेंगे। नेक्स्ट है, हंसने को प्राथमिकता बनाएँ। यदि आप सबसे आकर्षक व्यक्तित्व चाहते हैं तो स्वयं पर हंसना पर्याप्त नहीं है। यदि आप दूसरों को हंसाने में मूल्य दिखाते हैं तो हँसी को अपनी प्राथमिकता सूची में ऊपर रखते हैं और आप अधिक खुश व्यक्तित्व होंगे। आपको अधिक हंसने की याद दिलाने का एक शानदार तरीका ये कि आप अपने फ़ोन या ईमेल पर दैनिक चुटकुले भेजें। उस दिन के उस समय के लिए निर्धारित करें जब आप महसूस करें कि आप थका हुआ महसूस करने लगे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कॉन्फिडेंस, यानी आत्मविश्वास। आप कैसे बोलते हैं और कैसे कार्य करते हैं, इस पर विश्वास रखें। आपको हमेशा वही करना चाहिए जिस पर आप विश्वास करते हैं। जोखिम लेने के लिए तैयार रहना चाहिए और इस बात की चिंता किए बिना कि दूसरे लोग क्या सोचते हैं, अपनी गलती स्वीकार करने की क्षमता होना चाहिए। ऐसा करना दर्शाता है कि आप में आत्मविश्वास है। Doing this show that you have self confidence. ये एक आकर्षक व्यक्तित्व बनाने में मदद करता है क्योंकि दर्शाता है कि आप स्वयं के साथ सहज है और इससे दूसरों को आपके आसपास सहज महसूस होता है। जब आप आत्मविश्वास की बात आती है तो यह प्रश्न महत्वपूर्ण है कि आप जितना अधिक जानेंगे, चीज़ों के बारे में बात करते हैं, समय आप उतना ही अधिक सहज महसूस करेंगे। प्रश्न पूछने से कभी न डरें। आत्मसंदेह से छुटकारा पाने के लिए अन्य लोगों से अपनी तुलना करने से बचें।
कि वह व्यक्ति कैसा है और मैं कैसा हूँ, एक दूसरे से कंपेयर ना करें। अपने शरीर पर भरोसा रखें। Have confidence in your body. सही ढंग से कपड़े पहनना और अच्छी मुद्रा रखना आत्मविश्वास दर्शाता है। इसमें आश्वस्त होने के लिए आपके पास संपूर्ण शरीर होना आवश्यक नहीं है। अगर आप अच्छे कपड़े पहनते हैं तो खुद का सम्मान करेंगे और खुद को अच्छे से रखेंगे तो लोग आपकी ओर अधिक आकर्षित होंगे। यदि आपको थोड़ा बढ़ावा चाहिए तो अपने दर्पण के चारों ओर पोस्ट इट लगाएं जो आपके अपने शरीर के उन हिस्सों को याद दिलाएं जो आपको अच्छे लगते हैं। उन चीज़ों के बजाय इस पर ध्यान देना केंद्रित करें जिनके बारे में आप आत्मसचेत हैं। नेक्स्ट है आत्मविश्वास और अहंकार के बीच में अंतर समझें। जबकि आत्मविश्वास प्यारा है, अहंकार बहुत अप्रिय है। यदि आप अपने बारे में ही सोचते रहेंगे तो लोग आपके व्यक्तित्व से दूर जाएंगे। इससे बचने का एक बहुत बढ़िया तरीका है खुद को दूसरों की तारीफ़ करने की याद दिलाएं। हर दिन तारीफ़ करने के लिए पांच लोगों को खोजें। ये अजनबी भी हो सकते हैं, आपके साथ में रहने वाले भी हो सकते हैं या आपके मित्र भी हो सकते हैं। किसी भी तरह से इसे आपको ज़मीन पर टिके रहने में मदद मिलेगी। तो विद्यार्थियों, ये था आपका तृतीय वर्ष का व्यक्तित्व विकास का पाठ्यक्रम का प्रयोग क्रमांक चार। I hope ये वीडियो लेक्चर आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें और चैनल पर यदि आप पहली बार जुड़े हो और अभी तक आपने आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमें एक मोटिवेशन मिलता रहे और इसी तरीके से हम आपके लिए नए नए वीडियो लेक्चर लेकर आते रहें। तो विद्यार्थियों, यदि आप हमसे इंस्टाग्राम पर जुड़ना चाहते हैं, कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर आप dr_deependra_sharma सर्च कर सकते हैं। वहाँ पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आपको वहाँ पर आंसर मिलेंगे और कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके भी हमसे प्रश्न पूछ सकते हैं। विद्यार्थियों, इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।